हलो बच्चों कैसे आप सब सब बढ़िया मस्त बिंदास जक्कास चलिए यार मैं भी मस्त स्टार्ट करता है आज के हम लोग अपने इस लेक्चर को जहां हम लोग आज क्लास स्ट्रेंद का चैप्टर नमबर फोर कार्बन एंड इस कंपाउंड की स्टार्ड करने वाले तो य यानि बहुत सारे अलिमेंट आपको देखने को मिलेंगे प्रियोडिक्टेबल में टोटल नमबर फोर एलिमेंट के दिए हम बात करें जो हमें नोन है वो 118 एलिमेंट्स हैं लेकिन उसमें से एक एलिमेंट जो बहुत खास होता है सैंटिस्ट के लिए वो है कार्बन यानि कि कार्बन अकेला एक ऐसा एलिमेंट है जो इतने सारे कंपॉंट्स बनाते इतने सारे कंपॉंट्स बनाते जितने बाकी अधर एलिमेंट्स मिलकर भी नहीं बनाते तो ऐसी क्या खास बात है कार्बन के अंदर जो कि कार्बन इतने सारे कंपॉंट्स बनाते जो कि बाकी सभ से पांच चेप्टर आपको chemistry में हैं, लेकिन आगे जब जाओगे, तो आपको chemistry के भी तीन पार्ट मिलेंगे, physical chemistry, inorganic chemistry और organic chemistry, तो ये जो carbon chapter हम लोग पढ़ रहे हैं, carbon in its compound, ये actually organic chemistry का पार्ट होता है, जो कि अपने आप में बहुत vast, बहुत बढ़ा हो जाता है, जिसले बस, ठ इसके important compound चे उसकी study करने वाले हैं, तो सबसे पहले carbon मैंसा क्या खास बात है, जिसके वज़ा से इतने सारे compound बनाते हैं, तो देखिए, carbon, यदि हम इसका symbol की बात करें, तो carbon का symbol होता है 6, 12, जहां 6 क्या represent कर रहा है, atomic number को denote कर रहा है, 6 क्या denote कर रहा है, atomic number को, atomic number जानते हो ने number of protons present inside the nucleus, यानि atomic number 6 means carbon has 6 protons in its nucleus, that's it, mass number कितना है, यह क्या represent कर रहा है, mass number को, mass number means sum of proton and neutron, while atomic number represents number of protons, okay, यहां पर यदि हम इसके electronic configuration की बात करें, short में मैंने लिख दिया, EC means electronic configuration, electronic configuration carbon का क्या हो जाएगा, carbon का atomic number 6 है न, it has 6 protons and 6 electrons, तो हम electronic configuration इसका लिखते हैं, 2, 4, means carbon first cell में 2 electron होगा, second cell में 4 electron होगा, तो इसको यदि हम represent करना चाहें, तो कुछ इस तरह से represent कर सकते हैं, first cell में 2 electron, second cell में कितने electron है, 4 electron है, स्वाइज माई, अच्छा, यदि हम आपसे valency, पूछे, valency क्या होगा carbon का, valency of carbon, तो बताएंगे क्या होगा यदि, valency of carbon, तो, valency में 4 electron है, यदि कि इसके valency में 4 electron है, that means, it will have a valency of 4, and hence, carbon is called tetravalent in nature, carbon को क्या कहा जाता है, tetravalent का मतलब, इसके valency 4 होता है, and it can only form 4 bonds, with carbon itself, और with other items, अब इसका क्या मतलब है, आगे हम लोग देखी गए, तो, पहले यहाँ पर मैं नोट करके लिए लिएता हूँ, carbon is tetravalent in nature, tetravalent in nature, तो यह tetravalent क्यों हुआ, बात समझ माई, तो चलिए, tetravalency तो carbon का समझ में आ गया, अब आगे पढ़ने से पहले हम लोग, इस carbon का ऐसा कौन सा properties है, जिसके वज़र से carbon इतने सारे compounds बनाते है, हाँ, कौन सा property है, तो उस property का नाम होता है, catenation property, सुने हो नाम, उस property का नाम क्या है, catenation property, तो catenation property क्या होता है, हम solt में एक line, single line में खहे है, तो इसका मतलब है, self-linking property, क्या नाम है दुसरा वाला तिसरे कार्वन, तिसरा वाला चौथा कार्वन, यनि एक कार्वनेटम दुसरे कार्वनेटम को साथ जोडते चला जाता है और इस तरह से यह लार्ज मॉलीकिल्स बनाते हैं with high molecular mass, तो इसी प्रोपर्टी को हम लोग नाम देते हैं, क्याटेनेशन प्रोपर्टी अब बात आए कि भाई, कार्टनेशन प्रोपर्टी जो बाकी element ऐसा नहीं करते हैं, क्याँ बाकी element ऐसा नहीं करते हैं, क्यों नहीं कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे जो bond बनता है ना बाकी elements, जैसे for example, माल लो हम nitrogen के case में कोशिस करते हैं, तो यदि हम nitrogen को इस तरह से जोड़ नहीं होते हैं, यह bond break हो जाते हैं, और इसलिए यह large molecules form नहीं कर सकता है, same way with oxygen को सोचे हैं, क्यों oxygen को हम जोड़ते चले जा, oxygen, oxygen को not possible, again यह unstable होता है, क्यों unstable होता है, तो 2-3 reason होती है, एक तो size छोटा और बड़ा होने के वज़े से, दूसरा electron, electron repulsion होने के वज़े से होता है, by the way reason आपको उससे मतलब नहीं है, तो यह oxygen वाले भी bonds होते हैं, nitrogen के case में भी nitrogen, nitrogen को bond होते हैं, यह सब आपके stable नहीं होते हैं, इसलिए यह आपका catnation properties नहीं करता है, लेकिन यही चाहिए हम carbon में करना चाहें, तो यह carbon जोड़ते चला जाएगा, carbon 1 नहीं, 2 नहीं, 10 नहीं, 100 नहीं, 1000-1000 carbon atom के साथ जोड़ते चला जा सकता है, without breaking of bonds, मतलब यह carbon carbon bond इतना stable होते हैं, यह break भी नहीं होता है carbon carbon के bond, तो इसलिए इतने सारे large small league होते हैं, तो यह जो property है, खुद एक atom, दूसरा atom के साथ जोड़ते चला जा रहा है, वो भी खुद के साथ, इस property को ही नाम क्या क्या दिया गया, catenation property, नाम में दोखेंगा है, self linking, self खुद अपने ही atom के साथ जोड़ते चला जाता है, बात क्लियर है, तो catenation property क्या होता है, तो catenation property के वज़ा से, यह पूछ दिया जा आप से एक single line में, कि वो कौन सा property है, जिसके वज़े से carbon इतने सारे compound बनाते हैं, कौ सा catenation property, याद रहेगा, अच्छा, इसके बाद, इसके बाद आपका carbon के बाद एक और ऐसा element है, जो catenation property शोग करता है, बट उस extent तक नहीं जितना carbon शोग करता है, और वो जो दूसरा element है, after carbon, जो maximum catenation property शोग करता है, वो है silicon, तो यार याद रखना, यह हो सकता है, पूछा जा सकता है, one marks questions में, तो silicon, symbol क्या होता है, si, is the next element after carbon, after carbon, which shows, which shows maximum catenation property, which shows maximum catenation property, बात आई सब्सक्राइब, अच्छा, तो यह catenation property carbon के दुआरा है, क्यों सोग किया जाता है, why, ठीक है न, तो reason, reason for catenation, catenation ही इतना जादा catenation property क्यों सोग करता है, तो इसके पीछे reason क्या है, तो दोखो, reason जो है न, पहला reason, very strong carbon-carbon bond, very strong carbon-carbon bond, यहनि carbon-carbon के जो beach bond बन रहा है न, वो काफी strong होता है, जिसके वज़े से वो bond ब्रेक भी नहीं होता है, जोड़ते चला जाता है, दूसरा reason क्या है, एक और reason है इसके पीछे, दूसरा reason है, small size of carbon atom, small size of carbon atom, तो carbon atom का size small होता है, small होने के वज़े से क्या होगा, जो उनके बीच में जो bond बन रहा है, वो काफी stronger bond बनता है, और इसलिए वो एक stable bond बनाता है, तो इस वज़े से carbon आपका catenation property शो करता है, बात के लिए यह चीज़े, चली, तो यह चीज़ तो समझ में आ गया, तो अब यह दिमाग में doubt नहीं होना चाहिए, कि carbon ही क्यों इतने सारे compounds बनाते हैं, यह पूछा तो answer क्या होगा catenation, तो चली, आगे हम लोग बढ़ते हैं, अब आगे बढ़ने से पहले, carbon के compounds का हमें study करना है, carbon किस तरह से वो जुड़ता है, तो देखो carbon के पास balance cell में कितने electron है, 4, कितने electron है, 4 electron है, basic lecture में भी पढ़ाए हैं, और इससे पहले भी metals और non-metals का revision हम लोग one- sort video बनाये थे, वहाँ पर भी देखे थे, यदि किसी के valence cell में 1, 2 या 3 valence electron होते हैं, तो वो कौन सा bond बनाता है, यदि किसी के valence cell में 1, 2 या 3 valence electron होगा, कौन सा bond बनाता है, ionic bond या electrovalent bond बनाता है, लेकिन यदि किसी के valence cell में 4 electron है, 4 electron है, तो only covalent bond बना सकता है, वो ionic bond बना केवल share हो रहा है कि यहां पे गारे kvalent bond की बारे काड़े है मैं प्रिवेस लेक्षर्श का भी description आपको comment box में ढाल दूगा description box में ढाल गाइए there weए मैं यहां पे कोड़ा बारे में हर वो चीज़े बता दे रहाँ जो आपके लिए जरूरत है चलिए Covalent Bond तो सबसे पहले Covalent Bond क्या होता है Covalent Bond को हम Define किस तरह से करेंगे तो bond formed by sharing of electrons याणि जो Covalent Bond होता हूँ वो कैसे बनता है sharing of electrons sharing हम दो एक तुम हम भी एक तुम भी एक One by one sharing तो सारे और और यहां पर के तो यहां पर यहांप नहीं पर देड़ा है। types of covalent bond यह चीज़ आधा ना carbon keval or keval covalent bond बनाएगा ionic bond यह नहीं बनाता तो types में आगया पहला आपका single covalent bond single covalent bond single covalent bond किस तरह से बनता है यार इस इसको हम लोग देख लेते example के help से पहला example हम बात करते है H2 सबसे simple hydrogen तो hydrogen के लिए बात करें तो hydrogen के पास valence cell में कितने electron होते है यार एक चीज़ याद करना इससे पहले भी बता है कि केवल वैलेंस electron bonding को participate करता है only valence electron valence electron का मतलब जो बाहरी उस चेल में electron होते है तो hydrogen के पास एक ही electron होता है तो valence electron ही रहेगा hydrogen के पास है अब hydrogen आपको क्या octet complete करना चाहता है कि duplicate हाँ hydrogen को duplicate complete करना है duplicate means ये केवल अपने valence cell में चाहता है दो electron हो जाए helium के जैसा हो जाएगा inert gas का electronic configuration ये अचीव कर लेगा और stable बन जाएगा तो hydrogen को stability अचीव करने के लिए बस और बस दो electron होना पहले से एक electron है इसके पास एक और होना तो ये क्या करेगा ये इस hydrogen का एक electron ले लेगा hydrogen के पास हो गया दो electron इस hydrogen के पास एक electron ही है तो ये भी क्या करेगा इसका एक electron लेगा कोई भी यहाँ पे electron अपना पूरी तरह से दुसरे को नहीं देगा यह नहीं कि भाई यह hydrogen इसका एक electron ले लिया तो यह hydrogen इसको दे देगा पूरी तरह से ना पूरी तरह से नहीं तो इसलिए यह यहाँ पर क्या होता है sharing of electron होता है मतलब ना हम तुम को देंगे ना तुम हम को देगा हम लोग sharing कर लेंगा जिससे पाहले से इसके पा Cap एक है इसके पाहले से रहे तुम एक काम करो तुम मेरा एक electron हम तुम्हारा भी एक उसकर लेते हैं तो एक और एक दो इधर से भी इसी तरह से और भी example देख लेते हैं, जैसे CL2 की बात करते हैं, CL का electronic configuration क्या होता है, 2,8, याद रखना है, ठीक है ना, CL2, तो chlorine के पास कितने valence electron है, 7, याद रखना, आपका ये जो inner cell के electron है न, ये bonding में participate नहीं करेगा, के वल कौन participate करेगा, valence electron, बैलेंसल में कितने electron है, chlorine के पास, 7, तो इसलिए chlorine के पास है, 7, 2, 4, 5, 6, 7, got it, clear, चलिए, दो chlorine है, तो एक और chlorine आया, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, अब चलो बताओ याई, ये chlorine के पास कितने है, 7, stable होना, stable होने के लिए क्या करेखा, ये octet complete, octet complete कैसे करेगा, तो 7, 1 इधर से ले लेगा, 7, 1 इधर से ले लिया, तो इसके पास 8 हो जाएगा, लेकिन जरा मुझे बताना, क्या ये chlorine अपना electron इसको पूरी तरह से देगा, क्या, ना, पूरी तरह से यदि ये इसके दे दिया, तो इसके पास कितना बचेगा, पूरी तो चाहिए एक electron, तो इसलिए क्या करेगा ये, ये साथ इसका एक लेगा, sharing of electron हो जाएगा, जिससे कि यार, इसके पास भी 8 हो जाए, इसके पास भी 8 electron हो जाए, तो इस तरह से chlorine और chlorine के वीच में क्या हो गया, एक एक electron का sharing हो गया, और यहाँ पर again, single covalent bond का formation हो गया, बात आ रहे हैं समझ में, तो अब यदि मैं आपसे पूछाँ किस क्लोरीन के पास कितने electron हो जो bonding में नहीं गया, कितने electron है, तो देखो यार, ये electron आपका क्या बांडिंग में जारा है, बाकी ये जो दिख रहा है ये सारे electron bonding में नहीं गया, सेमे में मैं इस chlorine के पास हम आपस पूछे कितने electron bonding में नहीं गया तो बतादा यार तो इस chlorine के वाल यही वाला electron तो गया bonding में बागी दो चार दो छे electron दीख रहा है वो तो पड़ा है तो इसलिए यहां पर यह chlorine पर पास यह 6 electron पड़ा है यह electron को हम लोग नाम देते हैं lone pair क्या नाम देते है lone pair of electrons यानि इस chlorine के पा कहते है lone pair इसके पास भी कितने pair हैं इसे 3 lone pair तो 3 lone pair इदर 3 lone pair इदर total lone pair की हम बात करें तो 6 lone pair है by the way lone pair के बारे मैं आपको जहना नहीं बढ़ बता दे रहा हूँ 6 lone pairs present है कैसे है समझ में आ रहा ना यार CL2 का structure कैसे बना है covalent bond का formation किस तरह से होगा क्लेर है ना चलिए एक example हम और दे रहे है कोशिस करने तुम लोग वीडियो पास करके खुद से भी कोशिस का ना यार बनाने की ठीक है ना मैं तो बना ही रहा हूं HCL तो लोग खुद से सो करो खुद से ट्राइक करों HCL का तो चलो जह रहा है हाई हे रहाते है हम हाई हीरोग के पास चलोठ से क्लोरीन धेक लैक्रॉन को से दिखा रहे हैं हईडोग के लिक्त्रों को इसको जैसे क्लोरीन के लेक्ट्रों को इ percept है तो सकते है इदे नहीं मन करत हैं ila क्रोस का तो वह भी चल जाएगा बट डिस्टिंग्वीश करने के लिए यह हाइड्रोजन का एलेक्ट्रोन है इसको बस डिफ्रेंस के लिए हम डॉट और क्रॉस का यूज करें हाइड्रोजन आप क्या करेंगा तुम्हीं लोग बता जाहिए हाइड्रोजन को इसका एक लेक्रोन का लेगा लेक्रोन लेक्रोन का लेक्रोन के लिए साथ इसको तो अक्टेट कम्प्लीट करना है इसको भी एक चाहिए तो यह भी क्या करेगा इसका एक एक इलक्टॉन आया रहा है इसे मजबात तो इस तरह से यह एच और और शील के बीच में बताओ यार कितने इलक्टॉन का शेरिंग हो गया तो एक इधर से भी एक अच्छा मुझे जब बतावा यह जा जाना यह वह पूच impress ओ़। AWS के पास कितने लोनल पेर बचे सोच इसने बज गए 6, यानि कितने लोन पेर बोलेंगे, 3, इलक्ट्रोन है 6, 2, 4, 2, 6, लेकिन लोन पेर की बात करने का था, 3 नहीं के, 2 इलक्रोन का मतलब 1 पेर होता है, तो इसलिए यहाँ पे हम, तो यहाँ पे 3 लोन पेर, LP का मतलब लोन पेर, बात समझ माई है, तो यह सारे ए यह सब एक, यह सब, सिंगल कोविलेंट बांड के एक्जामपल थे, एक और एक्जामपल की हम बात करेंगे, अगेन जिसको आप लोगों खुद ही ड्रॉ करना है, और अगेन इंपोर्टेंट है, यह आपके एक्जाम में मुश्ट पावबली आजबते हैं, CH4, ट्राइ कर ह यह दो खुद से, तो देखना यार, एक है कारवन एटम, और इसके चार और क्या लगए हैं, चार हाइड्रोजन एटम है ना, तो हम चार हाइड्रोजन एटम, चार तरफ लगा दिते हैं, अब हाइड्रोजन के पास वैलेंसल में कितना इलेक्टान होता है, एक, तो यह हम चार तो इस तरह से कार्बन के पास हो गया चार एलेक्ट्रोन अब देखना हाइड्रोजन अपको क्या करेगा डूप्लेट करने के लिए एक एलेक्ट्रोन कार्बन से ले लेगा हाइड्रोजन के पास हो गया दो एलेक्ट्रोन ये भी हाइड्रोजन अपना डूप्लेट करने पास खोर शोड़न करनी था उसको ऑक्रेट करने की लिए इतना इलेक्ट wa deeply gesagt do अब तुम पर हमको अपना एलक्ट्रोन दा इस तरह से इधर को से कर लिए है जएनि carbon के पास फेले चार था और इस तरह से चार यहर से और ले लिया carbon के पास कितना एक्टरण हो गया है तो इस तरह से यदि हम CH4 का structure बनाएं तो यहां पर देखना सी और इस हो एक बीच में कितने एक्टरौन का शेरिंग उरा एक इधर से भी है यह लिए यह का नाम है, एक important organic compounds है, जिसके बारे में आगे हम लोग देखने वाले हैं, तो CH4 का structure कैसे बना, clear H is, चलिए, उम्मीद करते हैं, आप लोग अच्छे से समझ में आ रहे हैं होगी, तो यह CH4 का structure हो गया, ओके, तो अभी हम लोग जितने भी example देखें न, इसमें हर जगा single covalent bond थ example होगे, next अब हम लोग आता है, double covalent bond के कुछ example पर, audit, चलिए, double covalent bond, चलिए, सबसे इसका जो important example है, वो है, O2, O2, oxygen, oxygen के पास बताओ यार, electronic configuration, चा होता है, 2,6, ठीक है, oxygen के पास, O2 मतलब दो oxygen item, oxygen के पास, valence cell में कितने electron है, 6, तो 2, 4, 6, 2, 4, 6, dot थोड़ा ज्यादा चोटा हो सकता हो गया हो, तो समझता है, तो अब बताना यार, इस oxygen को कितने electron चाहिए, octet complete करने के लिए, पहले से 6 है न, valence cell में, 2 और चाहिए, क्या करेगा, ये 2 इसका ले लेगा, 6 है, 2 इसका ले लेगा, 6, 2, 2 electron का sharing, ये इसका 2, ये इसका 2, बन गया है, देखो, 6, इसका 2 ले लिया, 8 हो गया, इसके पास 6 था, ये इसका भी 2 ले ले लेगा, हो गया, इस तरह से oxygen, oxygen, कितने electron का sharing हुआ, इधर से 2, इधर से 2, 2 electron का sharing हुआ न, तो इसलिए यहाँ पे double covalent bond आ जाएगा, अब यार तुम oxygen के पास 6 थे, 6 में से 2 electron चला गया, bonding में, कितने बच के, 4 electron, यानि ये 2 lone pair आपका कहलाएगा, कितने lone pair कहलाएगा, 2, इस तरह से इस oxygen की हदिया हम बात करें, तो इसके पास भी 2 lone pair कहलाएगा, तो इस तरह से आपका O2 का formation हो गया, got it, सांज मारा बात यार, चलिए, एक और example क हम बात कर लेते हैं, आप लोग यार, खुद से कोसिस करना, CO2 carbon dioxide का structure बनाने के, यदि आप लोग बना दिये, मानदारी से CO2 का structure, यदि इस तरह से electron dot structure बना दिये, समझ दाना के आप लोग का concept clear, कोसिस करें यार वीडियो पास करके तुम लोग, चलिए, carbon, oxygen, oxygen, चलिए, बता oxygen के पास valence cell में कितने electron, कितने electron, छे, दो, चार, छे, इस carbon के पास कितने electron, चार electron, दो और दो, चार, इस oxygen के पास 6 electron, ठीक है, यहां तक, अब बताना है, पहले हम oxygen की बात करते हैं, oxygen को कितना electron चाहिए, octet complete करने के लिए, दो, तो यह oxygen ले लिया, इसका 2 electron, 6 था, दो इधर से ले लिया, 6, 2, 8, इस oxygen की बात करते है, 6 था, 2 इधर से ले ले लेगा, 6, 2, 8, oxygen दोनों के दोनों happy हो गया है, अब बात आती है, carbon की, carbon के पास कितने electron है, 2, 2, 4 electron है, octet complete करने के लिए कितना चाहिए, 4 और चाहिए, तो यह देखे है, oxygen मेरा 2 electron लिया था, तब यह carbon तो इसका 2 electron लेगा, इधर भी oxygen पढ़ा है, इधर से भी 2 electron लेगा, तो 4 इसके पास खुद का है, 2 इधर, 2 इधर, 6, 2, 8 हो गया, इस तरह से यह बन गया, तो देखो यार, carbon, oxygen, oxygen, यहाँ पे carbon और oxygen के बीच में कितने electron का sharing हो रहा है, 2-2 electron का sharing हो रहा है, तो इधर double covalent bond आ जाएगा, same way में, इस carbon, इस oxygen के बीच बात करा जाए, तो यहाँ पे भी 2-2 electron का sharing बहा है, इसलिए यहाँ पे भी double covalent bond आ जाएगा, बाता ही समझ में ना यार, चली, loan pair दिखनाने की ज़ुरत नहीं है, बट, समझ में आ गया है, तो दिखला देना ज़ुरत नहीं है, इस oxygen के पास कितन electron बच रहे हैं, इस oxygen के पास कितने बच रहे हैं, छे में से दो गया, कितना बच गया, चार, यह जो electron दिख रहा है, इसी को loan pair कहते हैं, बचार, alone है, life में, इसलिए इसे loan pair नाम दे दिए, तो CO2 का भी structure समझ मागया, तो इस तरह से हम लोग double covalent bondage के भी example देख रहे हैं, यह triple covalent bond, triple covalent bond, चली, इसका भी example देख लेते हैं, एक example जो सबसे common example है, वो N2 nitrogen gas, nitrogen का बताओ यार electronic configuration क्या लिखते हैं, 2,5, चली, तो यहाँ पर देखो, दो nitrogen item आएगा, nitrogen के पास valence cell में कितने electron होते हैं, देखे हैं, कितने electron होते हैं, 5, इस nitrogen के पास भी कितने electron हैं, 5, अब बीडियो पास करके structure ड्रा करने की कोसिज करना, तो nitrogen के पास 5 है, इतना electron चाहिए, ओक्टेट कम्प्लेट करने के, 3 ही चाहिए, तो यह क्या रहेगा, 3 ही इधर से ले लेगा, 5 और इधर से 3 हाट, लेकिन इसके पास भी तो 5 ही electron था, इसको भी तो 3 चाहिए था, तो यह इसक nitrogen और इस nitrogen, कितने electron का sharing होगा दोनों के बीच में, 3-3 electron का, तो इस तरह से आपका, अच्छा, nitrogen, nitrogen के में 3 electron, इधर से 3 electron, इधर से, triple covalent bond क्यों बना समझ मागिया, क्योंकि 3-3 electron का दोनों साइट से sharing हो रहा है, इधर से 2 electron, इधर से sharing होगा तो वो double covalent bond बना देगा, इधर से 1 electron 5 था, 5 में से 3 गया bonding में, कितना बज गया, 2 electron बज गया, means एक lone pair बोलेंगे इसे, इसी तरह से इस nitrogen के पास भी हम बात करें, तो एक lone pair हम बोलेंगे, तो इस तरह से आपका N2 का structure हो गया, जिसमें triple covalent bond present है, समझ मारे हैं, बड़ा ही easy topic है, बड़ा ही easy topic है, even chapter भी बहुत easy है, और बहुत मज़ेदार भी है, video pause करना और कोसिस करना है HCN, नाम होता है इसका hydrogen cyanide, इसका structure बनाने का, इस तरह से H, C और N लगे होंगे, अब इसके बीच में तुम लोग electron dot structure बनाने कोसिस करो, खुद से करो, video pause करके करो, तो देखे हैं, hydrogen के पास कितने electron, एक electron, carbon के पास कितने electron, चार electron, nitrogen के पास कितने electron, पांच electron, carbon के electron को dots है, hydrogen को cross है, nitrogen को भी cross है, जिसको मन करें, dot cross दिखला सकते हो, other other elements को लोग अलग-अलग तरीके से दिखला रहें, ठीक है, तो hydrogen को, पहले हम लोग हमेसा side वाले elements को satisfy कराते है, hydrogen के पास एक electron है, एक चाहिए, carbon का एक electron ले लिए, hydrogen के पास को किया, दो electron, काम बन गया, hydrogen का, nitrogen के पास 5 electron है, valence cell में, देख भाई, nitrogen के पास 5 electron होता, इसलिए हम यहाँ पर 5 लिख रहें, carbon के valence cell में 4 electron होता, इसलिए 3 और 1, 4 लिखें, तो इसलिए आप लोग यह ना पूछें कि मैं 4 ही क्यों लिखें, 5 ही क्यों लिखें, तो हम लो nitrogen का duplet complete, इसको 5 और 3 चाहिए था, 8, 5, 3, 8, nitrogen भी हपी, hydrogen भी हपी, अब बच गया carbon, carbon के पास से 4 electron, अब देखें, भाई, हम से कौन कितना electron लिया है, जितना लिया होगा, हम भी भाई, उसलिए कि उतना electron, hydrogen इसका एक लिया था, carbon भी इसका एक ले ले लेगा, nitrogen इसका 3 लिया थ तीन इधर से, एक इधर से, तीन और एक चार, और इसके पास खुद का भी 4 electron पहले से पड़ा था, कितने electron हो गया carbon के पास, carbon के पास 8 electron हो गया, इसका भी ऑक्टाइट कंप्रे, ये भी बेचार मस्त स्टेबल हो गया, आई बात समझ में, तो इस तरह से, H, C, N, अब बताना इसमें आपका कौन-कौन सा bond present है, single, double, triple, only single, only double, only triple bond, देखो या, hydrogen carbon के बीच में कितने electron का सेरिंग, एक तेहाँ पे क्या जाएगा, single covalent bond, nitrogen के पास 3 electron, तो carbon nitrogen के बीच 3-3 electron का सेरिंग, तो यहाँ triple covalent bond हो जाएगा, मतलब यहाँ HCM हम क्या देख रहे हैं, कि single covalent bond भी present है, और साथ में triple covalent bond भी present है, clear है यह चीज़, तो इस तरह से, यहाँ पे triple covalent bonded के भी कुछ example हम लोग देख लिए, और मुझे लगता है, अब इतने सारे example करने के बाद, covalent bond का concept clear हो गया हो आप लोग, तो चलिए, तो इसके बाद, अब हम लोग, carbon के कुछ allotrops है, important allotrops है, उ अब आगे बढ़ते हैं, और next हम लोग देखने वाले हैं, carbon के allotrops के बारे में, तो सबसे पहले allotrops क्या होता है, इस चीज़ को हम लोग समझ लेते हैं, allotrops of carbon, allotrops, allotrops का मतलब क्या होता है, तो different forms of same element having different physical properties, क्या मतलब लेख देता हूं, different forms, different forms of same element, of same element having, having different physical properties, chemical properties इनका same होता है, लेकिन physical properties की हम बात करें, तो ये different होता है, आज यसे हम बात करें carbon के, carbon के आपके different allotrops तो main three allotrops form होते हैं, वो आपके three allotrops of carbon, carbon का जो तीन main allotrops है, पहला आपका graphite, diamond, diamond से start करते हैं, जो important है, graphite, और जो third है, वो है, full rain, हम लोग इसे बोलते है, full rain, buckminster एक नाम था, उस नाम के basis पेसे buckminster full rain भी का हसाता है, बाइदावे, जो तीन main allotrops से carbon के, वो है diamond, graphite और full rain, इसके अलावा कुछ और forms basis है, coke, coal, यह सब भी carbon elements से मिलकर ही बने होते हैं, मतलब मिलकर बने होते हैं, इसमें केवल carbon elements ही होते हैं, जैसे हम diamond की बात कर रहें, graphite, full rain, this is allotrops of carbon, मतलब इसमें आपसे पूछा हैं कौन से element present हैं, तो यह सारे different forms में, even coal, wheat, coke, यह सारे में भी carbon ही होते हैं, लेकिन हम उसकी study नहीं करते हैं, जो हमारे जादे important हैं, वो यह तीन हैं, इसलिए हम लोग इस तीन की study केवल यहां पे कर तो अब यह तीनों की तीनों के इंगे different forms of same element, यानि तीनों की तीनों क्या है made of only carbon atom, तीनों की तीनों की से मिलकर बने हैं, केवल और केवल carbon atom से मिलकर बने हैं, साथी साथ having different physical properties, और इनका physical property की बात करा जाएं तो बहुत different होते हैं, physical property का मतलब है diamond, diamond आपका very hard होता है, graphite as a lubricant, because they can slide over each other, उसके बारे में हम आगे बात करेंगे, और full ring, full ring ना ही बहुत hard होता है, ना ही बहुत soft होता है, तो इसके physical properties होता हुँए different होते हैं, different behavior show करता है, तो यह सारे allotrops से एक एक करके हम लोग तीनों का study हम लोग start करते हैं, सबसे पहले हम बात करेंगे diamond की, तो दे तो diamond में क्या होता है, एक carbon atom ना, चार अधर carbon atom से जुड़ा होता है, इन और tetrahydral बे है, किस तरीके से, मतलब एक carbon atom, चार अधर carbon atom से जुड़ा है, इन और tetrahydral बे, tetrahydral arrangement, means, each carbon atom is bonded to four other carbon atoms, four other carbon atoms, tetrahydrally to form a 3D zine structure, बहुत important है यह, यहाँ पर यह एक 3D zine structure का formation कर देता है, मतलब यह क्या हुआ, जैसे यहाँ पर क्या होता है, एक carbon atom आपका चार carbon atom से जुड़ा है, देखो, इस carbon की बात करें, तो यह कितने carbon से जुड़ा है, एक, दो, तीन, चार, किस वे में, tetrahydral, tetrahydral मतलब सम होता है, तो यह आपका tetrahydral होता है, मतलब यह, tetrahydral मतलब समझ रहे हो, त्राइपोड देखे हो, नहीं देखे हो, अधर सर्च करना है, तो उस वे में, यह, एक carbon atom, चार अधर carbon atom से जुड़ा होता है, इवेन, यह, यहाँ पर जो है, खतम नहीं होता है, यह, इसका sequence, यह carbon atom further 4 carbon atom से जुड़ जाएगा, यह carbon atom, अगीं, 4 carbon atom से जुड़ा है, एक इधर जुड़ा पहले से था, एक, दो, rot, तीन, साथ फर्दर और जोड़ का पिर ये भी आपका फर्दर थी मतलब इस तरह से चलता जाए ये इधर अपना अलग है मतलब ये जैक कारबन एक कारबन जैवंड ऐदर वांधर कशनों टैरा है स्ट्रॉक्चर से शोरती है ज्याइंट के तो आपको क्या मिलेगा बहुत बड़ा बहुत विसाल स्ट्रक्चर मिलेगा ना इसलिए यह 3D जाइंट स्ट्रक्चर का फार्मेशन करता है और यहां पर क्या होता है यह हम डाइमंड की बात करें तो यह सिंगल मॉलीक्यूल होंगे इसमें हर एक कार्बन एक दूसरे से कोवेलेंट बॉन्ट से जोड़ा हुआ है तो इसलिए यह जो डाइमंड होते हैं वो बहुत ही हार्ड होता है समझ महारा बात क्यों ऐसा होता है क्योंकि यहां पर कार्बन एटम सिंगल कोवेलेंट बॉन्ट से जोड़े होते हैं तो यह चीज़े इसके बाद आपका डाइमंड के बारे में डाइमंड इलेक्रिसिटी कंड़ा करता है क्या रएमड इलेक्रिसिटी कंड़ा है या इलेक्रिसिटी कंड़ा है यहां पर हम क्या देखता है diamond में हर एक carbon atom का valence cell में कितने electron होते हैं यदि हम carbon के पास बात करें तो 2,4 4 electron होते हैं na valence cell में लेकिन यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं carbon के जो 4 electron है वो तो bonding में चला गया इधर भी bonding में चला गया फिर इसका electron भी आपका bonding कोई भी carbon atom को यहीं हम पकड़े ना तो उसके चारो के चारो electron bonding में चला जा रहा है कोई भी electron बचा ही नहीं है उसके पास move करने के लिए flow करने के लिए जब electron बचा ही नहीं है तो flow of charge के हम बात ही नहीं करेंगे इसलिए electricity करता है लेकिन आगे हम देखेंगे कि graphite electricity conduct करता है तो यह चीज़े समझ माया तो यह एक 3D design structure form करता है single 3D design structure है इसके वाज़े से यह very hard होता है it does not conduct electricity यह दो point at least याद रखेंगा आप diamond के case में next जो point है graphite को हम लगाते है और graphite किस तरह से आपका diamond से different होता है graphite यदि graphite में हम बात करें न यहाँ पर एक carbon atom एक carbon atom तीन other carbon atom से जुड़ा होता है diamond में क्या था each carbon atom is bonded to four other carbon atom tetrahydrali लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है यहाँ पर क्या होता है each carbon atom is bonded to is bonded to three other carbon atoms in hexagonal manner to form to form 2D structure यह important है यहाँ वहाँ पर diamond के case में हम क्या देख रहे था है 3D के structure का formation हो रहा था लेकिन graphite की case में साने यहाँ पर 2D structure का formation होता है यहाँ यहाँ पर two dimensional hexagonal structure यह form करता है कैसे करता है यहाँ जरा देखना देखना यहाँ इस तरह से यह यहाँ चलता जाएगा series यानि कोई भी carbon atom को आपको देख लो कोई भी carbon atom को देख लो मालों इस carbon atom को देखना चाहते हैं यह carbon atom का तीन carbon atom से जुड़ा होगा एक दो तीन carbon के पास एक electron बचा हुआ है ठीक है उस electron को हम dots दिखला देते हैं इसी तरह से इस carbon atom को हम check करते हैं तो एक दो तीन अगेन इसके पास एक electron क्यों बच रहा है carbon का 2,4 valence rate में 4 electron होते हैं लेकिन 4 में से यह केवल कितने electron का bonding कर रहा है 3 electron का bonding कर रहा है एक electron बच गया है इसी तरह से यहां पर यह दी देखो इस carbon की बात कर रहा है तो एक दो तीन तो इस तरह कोई भी carbon atom की आप बात करोगे तो थी अधर carbon atom से जुड़ा होता है और यह देखो hexagonal way में जुड़ा होता है एक दो तीन चर पांचे तो इस तरह से यह एक flat structure बनाता है flat 2D structure बनाता है यह बात समया नहीं तो इस तरह से क्या होता है ग्रेफाइट में आपको layered structure देखे नों को मिलेंगे पहले मैं सारे points को यहां पर summarize कर रहता हूं graphite has graphite has 2D flat structure यह क्या बनाता है आपका 2D flat structure flat structure का मतलब समय में आ रहा है बिलकुल यहां पर आपका two dimensional form होता है इसमें कोई three dimensional नहीं होता है जैसा कि diamond हो रहा था तो पहरा चीज तो it has 2D flat structure दूसरा point again important point है it has layered structure layered structure का मतलब क्या है layered structure layered structure का मतलब क्या है यहां पर graphite हो होते है न यह different layers के form में पाए साथ है मतलब एक layer बना जब हम एक layer की बात करेंगे इसमें तो केवल और केवल hexagon के बहुत सारे molecules होंगे बहुत सारे hexagon लगे होंगे और वह एक ही layer में लगेंगे two dimension में होगे फिर इसी तरह से graphite का और एक similar layer बनेगा लेकिन वह दूसरा layer बनेगा फिर इसी तरह से नीचे तीसरा layer पांचवा layer हर एक layer में आपके hexagonal ring ही रहेंगे केवल ठीक हर एक layer में hexagonal ring रहेंगे तो इस तरह से बहुत सारे layers बनते गरेफाइट में तो इसलिए हम इसमें लिखते layer structure और important बात जो है यहाँ पर different layer structure मालों एक layer यह दूसरा layer यह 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 दो different layer के बीच में जो है ना कोई covalent bond नहीं होता है जैसे जब हम एक ही layer की बात करते इसी layer में यदि carbon carbon के बीच के थी हम bonding की बात करें तो carbon atom आपका किस bond से जुड़े है covalent bond से जुड़ा है ना लेकिन जब आप एक layer और दुसरे layer के बीच के bonding की बात करते तो इसकी और इसके बीच में कोई covalent bond present नहीं होता है फिर यह आपस में एक साथ कैसे जुड़े होते हैं जैसे pencil lead देखे हो ना pencil को आसानी से आप हाथ से तोड़ सकते हो की नहीं तो क्यों तूट जाता है क्योंकि वहाँ पे जो different layers है ना graphite में वो different layers के बीच जो force है वो बहुत ही weak force है और उसी weak force के कारण आप आसानी से तोड़ सकते हो लेकिन diamond आपको दे दिया जाएगा और diamond को अब तोड़ पाओगे नहीं क्यों क्यों किसमें कोई layered structure थोड़ी नहीं होता है उसमें तो carbon add up बस और बस covalent bond से जूड़ते चले जाते हैं तो ऐसे में आप वहाँ पे bond को तोड़ नहीं सकते हो बात सजमाई तो इसलिए यहाँ पे अगेन एक important point different layers in graphite different layers in graphite different layers in graphite are are joined by weak winder wall forces winder wall forces यहाँ पर different layers in graphite में वह आपस में किस bond से जूड़ है weak winder wall forces force का नाम याद रखना है और हो सकता objective में one marks question push दे जाए कौन सा forces present होते हैं और यहीं वजाहें कि यह जो weak winder wall forces due to this layer structure एक layer 2 layer 3 layer 4 layer और यहाँ पर different layers के बीच में weak winder wall forces present है इसलिए आसानी से एक दूसरे के उपर slide कर सकते हैं और यहीं वजाहें इसको हम लोग as a dry lubricate क्यूज करते हैं जैसे घीस जाते हैं जो motorcycle का part जब घीस जाता है तो वहाँ पर हम लोग grease डालेते हैं lubricant डालते हैं तो लिब्रीकेंट क्या करता है थोड़ा सा उसको smooth कर देता है और आसानी से वह फिर से work करना properly start कर देता है तो इसलिए due to weak vendor wall forces weak vendor wall forces weak vendor wall forces के वाज़ा से different layers different layers writing air थोड़ा अच्छा है नहीं तो यह समझना थोड़ा different layers can slide over each other over each other and hence it is used as lubricant और इसलिए हम लोग इसको use करते हैं as a lubricant इसका एक और other important application से uses है इसको हम लोग as a electrode भी use करते हैं इलेक्रोड मतलब बैटरी से यह आपके पास कोई बैटरी है उस बैटरी से आप किसी भी metal को या किसी भी इसी चीज को बैटरी के टर्मिनल से connect कर देते हैं तो इसको electrode कर देते हैं माल लोग यह pen है हमारे पास इसी को यह हम बैटरी के टर्मिनल से connect कर दे हैं और यह इलेक्रिसिटी यह conduct करने लगे तो हम इसको electrode कर देंगे यह यह आपके पास बैटरी है बैटरी के दो तर्मिनल होगे, पॉजिटीव और निगेटिव, जब किसी चीज को आपको बैटरी के किसी भी टर्मिनल से कनेक कर देते हो, वो एलेक्रिसिटी करने लगे तो उसे हम इलेक्ट्रोड कर देते हैं, बात साज माया इलेक्ट्रोड क्या होता है, तो हम लोग ग्रिफाइट को ऐस एलेक्रोड उसकरते हैं, क्यों उसकरते हैं आप लोग बता सकते हूं, it is used as एलेक्रोड in different sense, ठीकन अब simply, बस इतना लिख दे लेक्रोड, it is used as एलेक्रोड क्यों उसकर रहें, because ग्रिफाइट कन्ड़क्स शेटी, रिजन क्या है, because it conducts electricity अच्छा अब बात आते कि वाई electricity conduct क्यों करता है it conducts electricity due to due to reason क्या देंगा यार due to the presence of due to the presence of याद रखेंगे एक line में due to the presence of free electrons यार यह वाद याद रखना due to the presence of free electrons यह free electrons के वज़ा से आपका graphite electricity conduct करता अब इस चीज़ को आप यहां से देख सकते हो समझ सकते हो देखो यह carbon atom के पास 4 electron था एक दो तीन चौथा electron आपका पड़ा था इस carbon के यह हम बात करें एक दो तीन यह चौथा electron पड़ा किसी भी carbon की बात कर लो एक दो तीन 4 था electron इसके पास पड़ा हुआ तो यहां पर इसी इलेक्रोन को free electron कहा जा रहा है और यदि यह free है तो इलेक्रोन है भाई एक जगा तो रहेगा नहीं यह तो यार ध्यान में रखेंगे कुछ ज़्यादा च्छोटा हो जा रहे है तुम लोग समझ लेना ओके ना चलिए लास्ट जो थर्ड ऐलोट्रॉपिक कि एक molecule में बहुत सारे carbon atom रहते हैं क्यों carbon atom जुड़ते चले जा रहा है जहां खतम होने का नाम लिया वहां फिर वह चार carbon atom के साथ जोड़ गया फिर अगला वाला चार फिर अगला वाला चार खतम होने का नाम ही नहीं लिए तो कितना carbon atom से जुड़ा होता है इसकी गंती कर पाना पॉसिबल नहीं है बता रही समझ मैं तो इसलिए कर सकते गिंती आगे आगे आप पड़ोगे भी कि आपको यह दिया गया दस ग्राम सो ग्राम डायमंड दिया है उसमें कितने कार्बन के अटम्स होंगे वह बता सकते हैं आगे की बात है वह सारी चीज़े ठीक है ना ब 2D structure बना देता है वह भी काफी बढ़ा हो हाहा अलक बात है different layers में फिर कॉई bonding नहीं होता है कोई covalent bond present नहीं होता है different layers के बीच में लेकिन थर्ड वारा जो फाम है फुल्डरीन यह थोड़ा सा अलग हो जाता है इसमें क्या होता है इसके एक मॉलीक्यूल में यह हम सिंगल मॉलीक्यूल फुल्डरीन की बात करें तो इसमें जनरली C30, C45, C60 ही कारबन एटम होते हैं यह इसमें एक लिमिटेट नमबर अफ कार आटमिक होते हैं यही फॉस्फोरस के एक मॉलीक्यूल में चार आटम मतलब फॉस्फोरस का जो मॉलीक्यूल है वो चार फॉस्फोरस आटम से मिलकर बनाता है नाइट्रोजन का जो मॉलीक्यूल है वो नाइट्रोजन के दो आटम से मिलकर बनाता है अक्सिजन का जो मॉलीक लेकिन जो हमारे लिए सबसे इंपर्टेंट है और सबसे पहले जिसका डिस्कब्री किया गया था वह था आपका सीजिक्सटी तो हम लोग केवल यहां पर स्टडी करेंगे सीजिक्सटी की एक मालीकर में कार्बन के कितना अटम है जिसमें जो फुल्डीन करते हैं स्ट्रक्चर की बात करें ना तो इसमें आपके कुछ हेग्जागोनल रिंग्स परसेंट होते हैं और कुछ पेंटागोनल र रिंग्स होते हैं वह भी मैं लिग दे रहा हूं यह भी याद रखेंगे भाई थोड़ा साथी डीप में कोश्चन जाके पूछता तो यह पूछा जा सकता है 20 हेग्जागोनल रिंग्स प्रेजेंट होते हैं और 12 पेंटागोनल रिंग्स प्रेजेंट होते हैं ठीक है 12 20 hexagonal और 12 pentagonal मतलब आपके ऐसे कुछ होते है hexagonal pentagonal तो इस तरह से यार मतलब यह hexagonal ring है इसमें कितने साइड है एक दो तीन चार पांच यह भी hexagonal ring इसमें एक दो तीन चार पांच यह pentagonal ring तो इस तरह से क्या होते है आपके तो इसमें क्या होते है आपका hexagonal ring कुछ है मतलब जो फोल्डरीन के इस्ट्रक्चर है उसमें कुछ hexagonal ring होके कुछ pentagonal ring होके कितने hexagonal ring होते है pentagonal ring कितने होते है 12 pentagonal ring होते है ठीक है pentagonal मतलब 5 member ring hexagonal मतलब 6 member ring ओके एक और खास बाद थोड़ा सा dip मेरी हमजा है इसमें जो hexagonal ring होते हैं hexagonal ring hexagonal rings इसमें hexagonal rings जो होते हैं वो केवल और केवल आपके hexagonal rings आपके hexagon से भी और pentagon से भी attached होते है means it is attached to both it is attached to both hexagon h and pentagon p मैं short में लिख दिया h and p same way में जो आपका pentagonal ring होता है ना pentagonal rings it is attached only with only with hexagonal ring ये खास बात है यह जो pentagonal ring मालों ये pentagonal ring है ना ये केवल और केवल hexagonal ring से जोड़े होगे pentagonal ring किसी दूसरे pentagonal ring से directly attached नहीं होगे इसका मतलब ये हुआ कि ये pentagonal है ना इधर भी hexagon होगा इधर भी hexagon इधर भी hexagon इधर भी hexagon इधर भी hexagon चारों तरप से hexagon से ही घिरा होगा लेकिन जो hexagonal ring है ना वो आपके hexagonal से भी pentagonal से भी attached हो सकते है यहाँ पर देख सकते हो hexagonal से जोड़ा इधर pentagon इधर pentagon इधर hexagon hexagonal ring आपका pentagon hexagon दोनों से जोड़ा हो सकता है लेकिन जो pentagonal ring होता है it is only attached with hydros hexagonal ring ये h मतलब hexagonal है ये p का मतलब pentagonal है समझे ना चलिए ये ना ही बहुत hard होता है ना ही बहुत soft होता है और ये it is generally a dark तो ये कुछ important तो allotrops of carbon था उसको हम लोग यहाँ पर देख लिए तो यार important है diamond, graphite और fulgreens इसके बारे में सारे details हमने यहाँ पर discuss कर दिया अब हम लोग next जो है move करेंगे compounds of carbon पे तो की सबसे important part होता है इस chapter कर तो चलिए यार आप लोग को screenshot लेना है और लेलो आप लोग सबसे पहले components of carbon में हम लोग organic compounds के बारे में बात कर लेते हैं components of carbon सबसे पहले यह organic compounds की होतहा इस चीज को समझ लेते हैं तो गभोध बहुत बार आप सुनेगो sind organic compounds क्या होता है आकरीगARD organic compounds किस तरह से अम organic compounds की पहत्चान करेंगे जैसे माल लीज यह आपको कुछ मौलीकल देवे कुछ Compounds दिया आपको पहस्चानना है इसमें से कौन और्गेनिक होगा कौन इनार्गेनिक होगा जिसे CH4 दिया है H2O दिया है CO2 दिया है C6 H12 O6 glucose दिया है आपको इसी तरह से Hydrogen Sinaid दिया हुआ है इसमें से कौन आपका Organic Compound है कौन इन और्गेनिक कंपाउंटस तो पहस्चान करना है तो देखो जार कैसे आप बताऊगे कैसे बताऊगे तो देखो जार ओर्गेनिक इसमें ना compounds containing at least one carbon and one hydrogen, बात सम्माई, इन्हें ऐसे कोई भी compound जिसमें एक carbon, एक hydrogen atom दिख जाए, that means वो आपका organic compound हो जाएगा, condition क्या याद रहेगा, one carbon, one hydrogen atom, बस ये condition याद रखने आपको, तो यहाँ पे एक carbon, hydrogen, carbon hydrogen दोनों दिख्या, means organic compound है, H2O क्या organic compound होगा जरह बताओ, तो यहाँ पे hydrogen तो है, oxygen, carbon थोड़ी नहीं है, जब carbon नहीं हो तो organic नहीं होगा, organic लिए carbon भी होना, hydrogen भी होना, CO2 carbon तो है, hydrogen नहीं दिख रहे है, organic नहीं होगा, दोनों का होना जरूरी है, glucose, organic है, hydrogen cyanide, hydrogen भी है, carbon भी है, hydrogen होगा, potassium cyanide, नहीं होगा, क्यों, potassium, carbon, nitrogen, hydrogen तो हैं नहीं, बात समझ मागे, organic इन औरगेनिक नहीं होगा, परषान करते हैं, यह सारे organic है, जो across है, यह organic नहीं होगा, इन औरगेनिक नहीं होगा, इन औरगेनिक, इन औरगेनिक नहीं होगा, वो compounds होगा, which are not organic compounds, so simple, तो आप देखिए आगे, आगे जो organic compounds होता है न, कोई भी organic compound की हम बात करेंगे, तो वो mainly दो चीज़े मिलकर बना होता है, किसी भी organic compounds में दो main part होते हैं, organic compounds में दो part होते हैं, कौन-कौन सा part होता है, एक आपका hydrocarbon part होगा, और दूसरा आपका part होता है, functional group, तो अब पहले हम लोग इसमें, दूसरा part कौन सा होता है, functional group होता है, तो पहले हम लोग यह hydrocarbon part, और फिर एक functional group, दोनों को समझ लेते, तो अब आपको समझ माझा जाए, कोई भी organic compound क्या होता है, तो hydrocarbon part हम लोग किसको कहते हैं, तो नाम से यार पता चल रहा हो, नाम क्या बहुत है, hydrocarbon part, मतलब ऐसे compound जिसमें, only carbon, only hydrogen, उसे हम hydrocarbon कहा देंगे, यानि compounds containing only, compounds containing, only carbon and hydrogen, यानि ऐसे compound जिसमें, केवल carbon, केवल hydrogen, उसे हम लोग क्या कहा देंगे, functional group क्या होता है, functional group को define कैसे करते हैं, तो इसको हम अलग से define कर लेंगे, पहले हम hydrocarbon को समझ लेते हैं, ठीक है ना, चलिए, अच्छा, further, जो hydrocarbon है, ये आपके तीन टाइप की हो सकते हैं, hydrocarbon आपके तीन टाइप की हो सकते हैं, कौन तो टाइप है, अलकाइन, तो दोखें, इसमें एन, इन और आइन आ रहा है, यदि कहीं एन है, तो ये आपका saturated hydrocarbon होता है, और ये दोनों के दोनों आपके कहलाते हैं, unsaturated, unsaturated, और अलकाइन भी क्या होते हैं, आपका unsaturated, मतलब, जहां single bond, और carbon-carbon के बीच में single bond होगा, उसे हम लग saturated कहाते हैं, और जहां carbon-carbon के बीच, carbon-carbon के बीच में double ये triple bond आजाए, वो unsaturated का example हो जाता है, मतलब saturated हम लोग इसको कहेंगे, जहां carbon-carbon single bond के रूप में हो, unsaturated का मतलब क्या हो जाता है, double bond हो, या कार्बन कार्बन के भीच में ट्रिपल बॉंड हो, ये दोनों अंसाचुरेटिट कहलाते हैं, गाट इट, तो चली, यहाँ पे फिलाल डबल बॉंड आएगा, और यहाँ पे आपका ट्रिपल बॉंड होता है, अलकाइन के केस में, यहाँ तक तो समझ मागए, साचुरेट हैट्रोकार्बन में अनली अलकेन आते हैं, अनसाचुरेटेट हैट्रोकार्बन में अलकीन भी आते हैं, और अलकाइन भी आते हैं, इसके बाद हम लोग इसका जेनरल फर्मूला की भी बात कर लेते हैं, यहीं पे, जेनरल फर्मूला इसका क्या लिखेंगे, अलकेन का, तो carbon HB 1 ले ले तो hydrogen कितना हो जाएगा 4, n का value 1 put करो, n यह दी हम 1 ले रहे हैं, तो C1H, n के जगा पर 1 put करो, 2 plus 2, 4, CH4 हो गया, इसी तरह से carbon 2 ले रहे हैं, तो H कितना हो जाएगा, ज़रा count करके बताओ, तो C2H कितना हो जाए, 2, 2, 4 plus 2, 6, C3 ले ले लिए, ना कियार, hydrogen को जो number 2N, यह इसको double करो, और उसमें 2 add करो, 2N plus 2, तो यहाँ पर carbon 3 ले लिए, 3 का double करो, 6, उसमें 2 add करो, 6, 2, 8, यानि C3H, C4, यह दी n का value 4 ले ले रहे हैं, n का value 4 लिए, तो H कितना हो जाए, 4, 2, 8 plus 2, double करके 2 add कर दो, तो 4 है, 4 का double 8, 8 plus 2, 10, इसी तरह से आप इसको और आगे ले लेते जा सकते हो, C5, H कितना होगा, बता-बता, H कितना होगा, 5 कर डबल करो, 10, 10 plus 2, समझ मारा बात किस तरह से यह formula हम लिख रहे हैं, तो यदि कोई भी compound इस formula में आपका feedback है, तो वो compound alkane होगा, saturated hydrocarbon होगा, बात आई समझ में, चलिए, अलकीन का formula का हम बात कर लेते हैं, इसमें N का value 2 से ही start होता है, 1 से start नहीं हो सकता है, इसके C2, H का value कितना हो जाएगा, N का value हम 2 लिए होगे, तो 2 लेंगे, तो H कितना होगा, 4, इसमें hydrogen का नबर है, carbon के just double होगा, C3 तो H कितना हो जाएगा, तो just double, 3 है, तो उसका double कर दो, 6, C4, H, 8, C5, H, 8, यनि just double कर देना hydrogen को, बात खत्म, यनि यदि कहीं आपको hydrogen का number, carbon से just double दीख रहा है, carbon का double दीख रहा है, that means समझ जाना यार वो alkyne है, और last category आपका alkyne, इसका example की बात करते हैं, इसमें भी आपका 2 carbon से start होता है, C2, H कितना हो जाएगा है, जरब सोचो, इसमें 2N, पहले तो double करना है, और minus 2 कर देना है, इसमें 2N double करके 2 add कर रहे थे, इसमें double ही कर रहे थे hydrogen को, इसमें hydrogen के लिए क्या कर रहे है, double करके 2 minus कर दे रहे है, तो देखना है, 2 है न, तो H कितना होगा, 2 to 4 minus 2, 2 ही बचा, C3 ले लिए तो H कितना होगा, 3 का double कर रहा, 3 to 2 जा 6, 2 minus कर तो, 3 to 6, 6 में से 2 minus कर देखना है, 4 बचा, C4 ले लिए तो H कितना होगा, तो 4 का double कितना होथा, 8, 8 minus 2, 6, C5 ले लिए तो H कितना हो जाएगा, तो 5 का double, 10, 10 minus 2, 8, समझ मारा, तो Alcane, Alcane और Alcane पहचान कर लोगे न, इसका structure भी बनाना अभी हम सिखाएंगे, तो एक काम करते हैं हम लोग, कुछ हम Components का formula यहाँ लिखेंग, आपको उसमें से पहचान न, कैटेग्राइज करने के यहाँ कौन Alcane है, कौन Alcane है, कौन Alcane है, कौन Alcane है, ओके, तो यहाँ पर identify, एक question type में हो गया, identify Alcane, Alcane and Alcane, जैसे, C10, H20, C15, H32, C14, H26, C20, H42, C6, H12, ठीक है, तो इस तरह से आपके कुछ examples हम ले लिए हैं, 12, H22, ठीक है, तो आपको इसमें से पहचान है, कौन Alcane है, कौन Alcane है, कौन Alcane है, कौन Alcane है, कैसे पहचान है, थोड़ा सा सोच हो, यहाँ विडियो पॉस करो, खुद से ट्राइ करो, तो अलकेन के लिए क्या condition है 2N plus 2, अलकेन के लिए क्या है 2N plus 2, अलकेन के लिए क्या है 2N minus 2, बस इसी चीज का यह रखना है आपको, तो C10H20 है न, तो 10 का double कितना होता है, 20 होता है, तो इस तरह से आपको क्या हो साएगा यह, डबल आ रहा है, Cn, H2N वाला format में आ रहा है, इसको हम क्या बोल देंगे, अलकेन, यहाँ पर क्या दिख रहा है, डबल किये और 2 जोड दिये, 15 तू जा 30, 30 प्लस 2, 32, that means 2N plus 2, और 2N plus 2 काटेगरी में आ रहा है, that means हम इसे क्या कहा देंगे, अलकेन कहा देंगे, H26 आ रहा है, 14 का डबल, 28, 2 माइनस कर दिया गया, माइनस 2, that means यह काउन सा कटेगरी में आ गया, अलकाइन, C20, H42 क्या होगा, तो डबल करके 2 add कर दिया गया, means यह अलकेन, तो अब समझ गए होगा, C6, H2, just डबल कर दिया गया, that means यह क्या हो जाएगा, अलकेन, और यह C12, H22, यह क्या होगा, 12 का डबल, 24, माइनस 2 कर दिया गया, that means यह क्या होगा, आपका, अलकाइन, यह आपको यह फार्मूला लिख कर दे दिया जाएना, तो वहाँ से तुम पहसान सकते हैं, कौन अलकेन है, कौन अलकेन है, और कौन अलकाइन है, सभज मैं, अच्छा, एक important term इसी में आपको बार-बार यूज़ होता है, अलकाइल ग्रूप, इससे denote करा जाता है, R से, क्या होता है अलकाइल ग्रूप, माल लेज़े, आपके पास कोई अलकेन है, जब अलकेन में से आप एक हाइड्रोजन निकाल लेते हो ना, तो आपको मिल जाता है अलकाइल, कहने का क्या मतलब है, जैसे अलकेन, अलकेन का जनरल फर्मूला क्या होता है, अब आपने एक हाइड्रोजन निकाल लोगो तो थो था न, क्या बचेगा, तो यहाँ पर यह अलकेन से क्या मिल गया आपको, अलकाइल ग्रूप, अब एक्जाम्पल के तौर पे, यहाँ पर निकाल लेंगे, तो यहाँ पर बताओ क्या बचेगा, CH3, H4 से H3 बचेगा, अच्छा, कारबन तो चार बॉंड बनाता है, एक हाइड्रोजन निकाल लिए, तो तीन ही बॉंड बना रहा है, तो एक वैलेंसी हम फ्री छोड़ देते हैं, क्योंकि कारबन चार बॉंड बनाता है, तीन ही बना रहा है, एक कम हो गया तो उस कमी को प लिए, C2H6, अब देखो, नाम नहीं पता होगा, तो कोई दिक्कत नहीं, यार अभी हम नाम लिखना सिखाएंगे तुम लोग को, यह क्या है, इतन, दो कारबन अटम है, तो नाम क्या हो जाता है, इतन, इस में से एक हाइड्रोजन निकालोगे, तो क्या हम लिए लेगा, C तो Alkyl का मतलब समझ गया है, Alkyl group का मतलब, जब भी Alkene से आप एक carbon atom निकाल रहे हो, एक hydrogen atom निकाल रहे हो, उसको लोग अलकाइल group के देंगे, तो आपके Alkyl के तो बहुत सारे हो सकते हैं, Alkyl देख रहे हैं, CH4, C2, इस चलता जाएगा, और इस में से आप यह कही बी, यह समझ में आ गया होगा तुम लोग आप ओके चलू यहीं पर एक और टर्म है आपका homologous series ठीक है ना क्या है homologous series उसमें आने से पहले हम लोग functional group के बारे में जान लेते हैं important है बहुत important है functional group तो देखो यह functional group क्या होता है यह कोई atom हो सकता या group of atom भी हो सकता है कोई atom हो सकता है या group of atom भी हो सकता है तो an atom और group of atoms an atom और group of atoms which mainly which mainly decides its chemical properties यानि functional group का main काम क्या है वो किसी भी organic compound का कौन सा properties को decide करता है chemical properties को decide करता है यानि functional group आपके होता है each atom और group of atoms होता है जो कि mainly क्या decide कर रहा है आपका chemical properties को decides कर iku जैसे example के तोर, which important functional groups क्यो, आपको पढणने है यह कोई वो सारे functional group हो सकते हैं लेकिन आपको पढ़ना है जो आपके काम का वह में लिख रहा हूं important functional group important functional group जो है आपके सबसे पहले आपका halogen है halogen में क्या आता है fluorine, chlorine, bromine, iodine यह halogen family कहलाता है fluorine, chlorine, bromine, iodine दूसरा functional group alcohol यह हम denote करते है OH से, OH यहां पर OH के बीच में single bond आ जाता है तीसरा जो है वो है आपका aldehyde यह सारे functional group है इसके नाम आपको पता होना चाहिए और साथ यह साथ पहचानने भी आना चाहिए किसी compound में कौन-कौन सा functional group प्रिजेंट है तो वह भी मैं आप लोगों को सिखा दूँगा तो यह आपका aldehyde होगा यह इसका structure की बात करें C double bond OH लिखा जाता है इसको आपको ऐसा भी लिखा हुआ मिल सकता है only CHO इसको हम लोग condensed form करते हैं अभी बहुत सारी चीजे सीखना है तुम लोग को यह थोड़ा सा यह part बढ़ा जाएगा इसलिए थोड़ा patience रखना है क्योंकि जल्द जल्द हम पढ़ा देंगे तो फिर तुम लोग को समझ में नहीं आएगा तो यह होगी aldehyde फिर आपका next है ketone इसका आपका C double bond O होता है और फिर एक आपका last जो है यह है carboxylic acid है carboxylic acid यह होता है आपका C double bond OOH इसको short में COOH भी लिखा हुआ मिल सकते है आपको तो यह पांच functional group जह हुआ थोड़े ज्यादा important है इसलिए आपको ध्यान में रखना है तो पहले तो पहस्चानने भी आना चाहिए कहां पर कौन सा functional group लगा हुआ है उससे पहले functional group को पहस्चानने से पहले हम लोग अच्छा एक और चीज़ दिखना पहले सी और ओ है ऐसे में भी सी ओ है तो ग्रूप ऑफ अटम्स हो गया लेकिन हैलोजन में बात करें तो only atom single atom fluorine chlorine bromine single atom है जो कि functional group की तरह बहुत कर रहा है तो इसलिए functional group क्या होता है atom भी हो सकता है group of atoms भी हो सकता है which million decided chemical properties यह क्या करता का chemical properties को decide करता है chemical properties का मतलब को एक organic compound किस तरह से react करेगा यह sodium metal के साथ किस तरह से react करेगा प्रैनल ग्रूप लगेवे हैं एक में हैलोजन लगा एक में अल्कॉh लगा था ऐसे में उसके कैमिकल पॉपटिज्ट बिफ्रेंट हो जाएगे एक याट या रखना रह रहे हैं तो यह होता है अपका structure draw करना सिखते है drawing the structure of organic compounds तो यार ओर गनी compoards का structure पाहिए तो ड्रॉप करना सीख लेते हैं क्यों को आगे यह कुछ परेसान करने वाला तुम लोग को इसलिए तुम वह दिक्कत नहीं होगा जो मैं समझा रहा हूँ जिस तरीके से चला सिस्टम में बता रहा हूँ बस आपको उस सिस्टम को फालो करना है चलिए सबसे पहले CH4 कोवेलेंट बांड बताये थे यह किस तरह से बनता है तो वहां पर आपको क्या देखे थे आपको क्या नूटिस की थे कारबन हमेशा कितना बनाता है कारबन चारबन हाइड्रोजन ऑल्वेज एक बनागा क्यों hydrogen के पास एक ही एलेक्ट्रोन होता है वो एक ही एलेक्ट्रोन का sharing कर सकता है इसलिए hydrogen एक bond बनाता है तो गलती से भी आप कोई भी structure में ऐसा मत कर देना जहां hydrogen एक से ज़्यादा bond बना दे दो bond तीन bond hydrogen नहीं बना सकता है carbon, carbon हमेशा carbon बनेगा, हमेशा carbon बनेगा, इस इसका आपको धेहान रहना है carbon source tetravalency, it is tetravalency in nature, ठीक है, तो बस इस दो point को धेहान में रखते हैं आप सारा structure ड्रॉकर सकते हो CH4 आपको करना क्या होता है, हमेशा carbon को बीच में रखेंगे, hydrogen को इसके CH4 का, अब हम लोग देखो क्या करेंगे अभी हम लोग क्योवल organic components का structure ड्रॉकर कर रहे है, C2H6 एक से जाधा carbon atom आए तो आपको क्या करना, carbon करन को state chain में जोडते चले जाना है C2H6 है तो C, C अब यहाँ पे hydrogen कितने है, 6 hydrogen atom है 6 hydrogen atom है, तो हम 6 hydrogen atom को किस तरह से लगाएंगे, तो हम क्या करते है hydrogen को equally distribute करते है, मतलब carbon आगे है, अब hydrogen को आपको देना है तो आप क्या करोगे, बस और बस valence सी satisfy कराओगे carbon का, मतलब इस carbon के पास कितने bond होने चाहिए carbon 4 bond बनाता है लेकिन अभी कितना bond बना रहा है, एक ही बना रहा है इसका मतलब इस carbon के पास कितने bond कम है 3, जितने कम है उतने hydrogen देदो बात खतना, जितने bond कम है उतने hydrogen देदो, यहाँ पर एक bond बना रहा है, 3 bond कम है तो 3 hydrogen उसको दे दिए से में में यो और यह कारवन कितना बन बना रहा है एक ही बन बना रहा Hund सभुत और बना यह थिह टेखना हैं उत्रा हो ना भी हाई ड liken से रहां हो गई अपना काम चलिए थर्ड तुम लोग त्राय करों सी 3 3H8 यह तुम लोग वीडियो पॉस करो और खुद से ड्राउ करने का स्ट्रक्चर को कोशिस को यह दि बना दे समझ जाना कॉंसेट क्लियर क्या करेंगे कितने कार्बन एटम है तीन सबसे पहले जितने भी कार्बन सब को कर्बन बना रहा एक ही बना रहाना कितना रहा होना होना चाहिए तीन 3 hydrogen हो गया देखो carbon 4 बंड हो गया इस carbon के पास बताओ सोच और बताओ अच्छा से हैर कितने hydrogen atom होने चीड इस carbon के पास तो यहां पे 1 और यहां पे भी 1 बस 2 carbon का 4 बंड होना चीड न टोटल देखो पहले से 1-2-3-4 हो गया इस carbon के पास बताओ कितना हो गया तो पहले से एक ही bond बना रहा है कितने hydrogen atom को 3 अब एक बार चेक कर लेना है तुम लोग कि क्या आपके पास total hydrogen atom 8 थे ना अभी 8 है की नहीं 3 2 5 6 7 8 समझ रहे हो और याद रखेंगा भाई यह alkane है alkene है या alkane है किस category में से बिलोंग कर रहे है तो C3H8 जस्ट डबल करके दो एड कर दिये ना 2N plus 2 वाला format है na Cnh2N plus 2 मतलब alkane family से बिलोंग कर रहा है और alkane क्या होता है only carbon carbon के बच में single bond रखता है इसलिए carbon carbon को single bond से जोड़ते चल example देखते हैं जिससे कि तुम लोगा यार concept जो है पूरा clear हो जागा C4H10 alkane family से बिलोंग कर रहा है देख लो यार CnH2N plus 2 है hydrogen का नमबर इसका double से 2 ज्यादा 4 का double 8 8 plus 2 10 alkane है कितने carbon atom 4 देखे तो 4 होगा आप क्या करोगे स्टेट में लगा दोगे अब आप लोगों खुद से सोचना इस carbon के पास कितने hydrogen atom आएंगे सोचो इस carbon के पास कितने hydrogen atom आने चाहिए तो carbon एक ही bond बना रहा है ना कितने hydrogen atom आने चाहिए तीन एक दो तीन इस carbon के पास दो क्यों carbon एक bond इधर बना रहा है एक bond इधर दो bond बना दिया इसका मतलब दो कम पड़ा hydrogen तो दो पस carbon का tetravalence को तो इस तरह से आपका इस तरह से आपका कोई भी स्ट्रक्चर देंगे तो बना देना चाहिए तुम लोग आपको दिक्कत में आना चाहिए हमालें ग्जांपल से 6, H14 की इस्ट्रक्चर दियें। क्या करोगे च्छे करने दिख चे स्ट्रेट में लगा दो एक दो तीन चार पांचे, अब हां कितना अपकी कियो है तो पहले से दो बना रहा है इस carbon के पास पहले से 1 bond, 2 bond बना रहा है, इस carbon के पास भी 2, इसके पास भी 2, इसके पास, तो यह C6H14 का structure हो जाएगा, तो अभी जितने भी हम लोग structure देख रहे थे, वो सबके सब alkyne थे, alkyne दिख रहे हैं, सबके सब Cn, H2n, P2 वाला format था, तो इसलिए alkyne का structure बनाना बड़ C2H4, देखो, Cn, H2n याद है, इसका formula क्या होता है, Cn, H2n, यहीं हाइडरोजन का number यहीं कार्बन से, ज़्च डबल दिख सा है, तो समझ जाना वो alkyne के category में मिलोंग करेगा, हाँ, दो carbon atom है, है ना, अब देखो यार, carbon 2 है, और hydrogen आपके पास 4 है, तो आप क्या करोगे, alky 13 के category में है, इसका मतलब carbon, carbon के बिच double bond होगा, तो यहाँ पे हम double bond लगाती है, अब आपको देख लेना भाई, कहा कितने hydrogen atom हैंगा, बाक खत्म, इस carbon के पास कितने hydrogen atom हैंगा, बताओ ज़रा सोच कर बताना, carbon पहले से कितना bond बना रहा है, दो ही बना रहा है, एक इधर, एक इ बढ़ता है, यह नहीं कि sir, इधर और इधर लगाना जरूरी है, क्या, ऐसा कोई जरूरी नहीं है, इसके पास कितने hydrogen atom हैंगे, तो यह भी दो ही bond बना रहा है, यह दो bond बना रहा है, इस carbon के लिए भी यह दो bond common है, इसलिए मत confuse होना कि sir, आप इधर भी इसको count कर रहे है, 3H6, अलकीन है की नहीं है, चेक करो, तो तीन carbon atom, और hydrogen just double, बिल्कुल है यार, तो तीन carbon atom में लगा दो, तीन carbon atom, अलकीन family से बिलों करा दो, एक जगा double bond आएगा, आगे है भाई, अब बदाना इस carbon के पास कितने atom होंगे hydrogen के, तो carbon 2 bond बना रहा है, double bond 2 hydrogen atom होंगे, इस carbon के पास एक ही bond बना रहा है, कितना hydrogen atom होंगा, सोच यार, तीन, carbon carbon बनाना चीए, इसी तरह से, एक और structure देख लोगे, C4H8, C4H8 का structure के जगा होंगे, सबसे पहले जितने बी और और अरगनी compound दिखे, आपको carbon जितने दिखे, सारे carbon को straight chain से जोड़ देना है, पहरा काम तो यह करना है इसके बाद हम hydrogen और बाकी चीजों के बारे में बाद में सुचते हैं, तो यह C4H8, अलकीन family से बिलोंग कर रहे है, hydrogen का number double है carbon का, Cn, H2n format में है, अलकीन है, अलकीन है तो double bond होगा carbon-carbon के बेच, double bond कहा आ जाएगा, यहाँ पे भी यहाँ भी लगा सकते थे तुम लोग, तो हम carbon के पास कितने hydrogen atom आ जाएगे, तो देखो, 2, 3, यानि ये carbon 3 bond बना रहा है पहरे से, 2 इधर, 1 इधर, 3, यानि कितने hydrogen atom आएगे, संज मारा है, इस carbon के पास بتाएगा, तो 1, 2, 3, यह हो गया, 4, ये carbon के पास बताईएगा इस carbon के पास कितने hydrogen atom आएंगे जरा सोच और बताओ तो देखो यार ये एक दो और ये बात समझ माईए अच्छा इसी को हम लोग ऐसा भी बना सकते थे डबल बाइड यहाँ रख देते भाई यह यहाँ डबल बाइड रख देते तुम लोग खुद से कोसिस करो किस carbon के पास कितने hydrogen atom होने चाहिए इस carbon के पास कितने होंगे एक दो तीन क्यों carbon एक ही bond पहले से बना रहा था तीन hydrogen atom रख दिये, CH3 चार bond होगी या carbon का, इस carbon के पास बताओ कितने hydrogen atom आएगा, तो 2 और 1-3 पहले से 3 bond बना रहा, एक hydrogen आजाएगा इसके पास 2-3, एक ही hydrogen आएगा इसके पास एक ही bond बना रहा है तो इसके पास 3 hydrogen atom आएगा बात आई समय में, अच्छा ये भी C4H8 का structure सही, ये भी सही structure है, दोनों के दोनों structure सही है आगे एक term आएगा, बताएगा उसके बारे में ये C4H8, C4H8 ये दोनों forms आपके molecular formula तो दोनों का से में, count कर लो भाए C4H8 ये भी है C4H8 ये भी है तो दोनों का molecular formula सही है लेकिन दोनों का structure सही है क्या, दोनों का structure सही है नहीं है, ये double bond पहले position पे आए इसमें double bond next position पे आए ऐसे forms which have same molecular formula but have different structures are called isomers तो यदि पूछ दिया जाए कि इनके बीच में क्या relations है, these two are related as, तो याद रखेंगे यार these two are related as isomers isomers क्या होते है, isomers ऐसे compound होते which have same molecular formula but have different structures अभी हम और भी example लेंगा isomers की तो उससे पहले हम लोग alkyn के बाद, पहले alkyne का जान लेते है उसके बाद हम लोग isomers पे भी आ जाएंगे alkyns, तो alkyns का general formula cn, h2n, minus 2 hydrogen का number double से 2 कम हो जाता है, इस इसको ध्यान रखना है, सबसे पहला c2, h2, बहुत important compound है ethine नाम लिखते है इसका नाम acetylene, more common जो नाम है, उसका acetylene है हम लोग structure पे आते हैं हमें structure की बात कर रहा है, नाम के बारे में आगे जानेंगे जो जो काम का चीज है, nomenclature part अभी अलग से हमें पढ़ना है, इसके बारे में, तो c2, h2 c2, h2 में दो carbon था, दो carbon को लगा दी alkyne, alkyne, alkyne किस category में लाई कर रहा है देखो यह double, 2 का double 4, 4 minus 2 2, 2 and minus 2 format महना इसका मतलब यह alkyne है, alkyne है तो आपका कितना होना चीज है? carbon, carbon के बिच, triple bond अब बता दो भई, यहाँ पे इस carbon के पास कितने hydrogen atom आए गया? only one, क्यों? carbon पहले से 3 bond मना रहा है, सेम इस carbon के साथ पहले से 3 bond मना रहा है, कितना hydrogen atom आएगा? एक ही hydrogen atom आएगा, काम हो गया तो इस तरह से यहाँ पे C2H2 का structure बन गया इसी तरह से C3H double से दो कम, that is C3H4 हो जाएगा इसका structure बनाते हैं तो सबसे पहले तो 3 carbon atom है 3 carbon atom है तो आप क्या करोगे? 3 carbon atom को लगा दोगे state chain में alkyne category से बिलोंग कर रहा alkyne से बिलोंग कर रहा है तो आप एक जगा triple bond लगा यहाँ पे भी लगा सकता हो, यहाँ पे भी लगा सकता है दोनों same structure ठीक है अब बताएगे कि यहाँ पे कितने hydrogen atom हैंगे 3 और 4 होगी ना बैगा इसका carbon टेट्रागाजल से इस carbon के पास कितने hydrogen atom हैंगे? C4H6 इसका आपको खुद से बनाना है ठीक है? यह देखना है C4H6, 1,2,3,4 यह double से 2 कम है ना alkyne family से बिलोंग कर रहा है alkyne family से बिलोंग कर रहा है तो हम क्या करेंगे यहाँ पे? एक जगा alkyne बना देते हैं triple bond लगा देते हैं carbon carbon के बीच अब आपको hydrogen बताना इस carbon के पास कितने हैंगा तो तीन bond बना रहा तो एक hydrogen यहाएगा इस carbon के पास कोई bond नहीं इस carbon के पास तो दो bond पहले से बना रहा था इस carbon के पास एक ही bond बना रहा है तो तीन bond आएगा मतलब बस carbon का tetravalency आपको पूरा करना उसके लिए जितना hydrogen लगता जोडते चले जाओ, कोई दिक्कत नहीं है, तो यह आपका C4H6 का structure हो गया, मतलब यह alkyne का structure किस तरह से draw करना है, समझ माग जाओगा अब तुम लोग को, मतलब वह alkyne है, double bond दिख जाए, alkyne है, single bond दिख जाए, that means वह alkyne है, आई बात समझ में, तो यह alkyne, alkyne और alkyne का हम लोग structure देख लिए, अच्छा, इसी में हम लोग एक bond line notation यूज़ करते हैं, bond line notation, क्या होता है bond line notation समझ लेते हैं, हम लोग क्या होता है, organic compounds को generally carbon, hydrogen लिख कर नहीं दिख लाते हैं, हम बस line खिछते चले जाते हैं, वह अपने आप समझ में आ जाता है, वहापे कितने carbon, कितने hydrogen atom है, यानि carbon और hydrogen के लिए हम लोग बस line खिछते, carbon hydrogen के अलावा को दूसरा element है तो उसको हमें लिखना पड़ेगा, लेकिन carbon और hydrogen के लिए हमें कुछ करने के जरूद नहीं, बस line खिछते चले जाना, क्या मतलब इसका समझते हैं, जिससे मान लेजी हम इस तरह से को एक line खिछ दी हैं, इसका मतलब यह होता है, कि जितने भी terminal और corner turning points है या intersection point वो सारे carbon atom को रिप्रेजेंट करता है, यह terminal point है, line खतम हो रहा, line खतम हो रहा है, यह corner points, यह turning point है, turn हो रहा, corner है, तो यह आपका carbon atom, यह total 3 carbon atom होगे, 1, 2, 3, अब आपको hydrogen खुद से समझ नहीं होता है, कि किस carbon के पास कितना hydrogen होगा, जिससे इस carbon के पास बताओ, यार कितने hydrogen atom होने चाहिए, एक ही bond बना रहा है, तो 3 hydrogen atom होगा, tetravalency, इस carbon के पास 1 और 2 bond बना रहा है, इसका मतलब इसके पास 2 hydrogen atom होगा, इस carbon के पास एक ही bond बना रहा है, तो इसके पास कितने hydrogen atom होगे, 3 hydrogen atom होगा, बताओ समझ में, इसी तरह से यारी मान लेजिए, यहाँ पर बताएगा कितने hydrogen atom है, त दो, तीन, चार, कितने carbon atom है, चार, चार है, तो एक, दो, तीन, चार, hydrogen atom बताना है, जरा कितना आ जागा इस carbon पे, तो देखो एक ही bond बना रहा है, तो तीन hydrogen, इसके पास दो, इसके पास दो, इसके पास तीन, बस carbon का tetravalency आपको पूरा करना, और कुछ नहीं करना है, बड़ा ह तीन, चार, पांच, तो हो गया है, एक, दो, तीन, उपर, चार, नीचे, पांच, यहाँ पे कितने hydrogen atom आएंगे, बताओ यार जला सोच कर, तो एक bond बना रहा है, तो तीन hydrogen atom, यहाँ पे भी, तीन hydrogen atom, यहाँ पे भी, तीन hydrogen atom, यहाँ पे भी, तीन, इस carbon के पास कितने hydrogen atom होंग है चलिए थोड़ा सा तुम लोगा चेक करते हैं कितने कारवान एटम है यह पहले बताओ और इसका फॉर्मूला हम क्या लिखेंगा यह भी बताने आपको तो देखना यार एक दो तीन कारवन एटम कितने हैं तीन जितने भी कॉंडर्स पॉइंट्स और टर्निंग पॉइंट से नीं इंट्रेक्ष्चन पॉट वो सारे कार्बन आटमोय डिनोट करता है अब तुम लोग बताना यार जिरँ आकि इसके पास कितने हाइड्रोन एटम होंगे यह बाइस के पास पॉरा करना और कोस् Calm अहीं है इस Karma के पास बताओ इस इस कार्बन के पास बताओ, दो हाइड्रोजन अटम है, बस, यदि आपसे फॉर्मूला हम लिखने को बोले, तो एक, दो, तीन, थी, एच कितना हो गया, इस कार्बन के पास दो, चार, दो, छे, C3, H6, बात खत्ब, अच्छा, चलिए, बताएगा जरा, इसका फॉर्मूला ल इसी तरह से यहाँ पे भी दो, यहाँ पे भी दो, यहाँ पे भी दो, यहाँ भी दो, यह निए, टोटल हाइड्रोजन अटम 4 होगा, अच्छा, यदि आपसे एक सवाल पूछा जाए, कि क्या यह compound saturated है कि उन्साचुरेटेट है, क्या बोलोगे, तो इस वन is a saturated compound, क्यों saturated हम बोलेंगे क्योंकि यहां पर कार्बन कार्बन के बेच केवल सिंगल बॉंड दिख रहा है क्या करें डबल ट्रिपल बॉंड दिख रहा है नहीं न जहां डबल बॉंड ट्रिपल बॉंड आजा है वो unsaturated compound होते हैं यह saturated होगा लेकिन इसका formula यदि आप देखोगे न C4H8 तो आपको देखे लिए यह यह तो अलकीन वाला है unsaturated है तो ऐसा कोई जरूरी हमेशा नहीं होता है कि यदि CnH2n है तो वो अलकीन ही होगा ऐसा जरूरी नहीं है most probably वो हो सकता है but cyclic structure में जब हम लोग आ जाते है रिंग structure में जब हम बात करते हैं तो वहाँ पर CnH2n वाला अलकेन हो सकता है saturated हो सकता है तो इसी पर बेस्ट एक कोश्चन जैसे है and draw structure of saturated hydrocarbon of saturated hydrocarbon of formula C6H2 लेकिन hydrocarbon बोल दिया इसका मतलब समझ जाना कि केवल आपको carbon और hydrogen रखना है उसके अलावा किसी और element को नहीं रख सकते है ठीक है तो केवल hydrocarbon रखना है केवल hydrogen और carbon रखना है तो draw structure of saturated hydrocarbon of formula C6H2 अब पहले आपको दिमाग में जाए C6H2 यह CnH2n हो गया CnH2n अलकेन हो गया और यदि यह अलकेन हो गया तब तो ऐसे हम यह saturated रहेगा है यह नहीं और हमें saturated draw करना है और फिर भी है तो ऐसे में समझ जाना यह अलकेन है इसका मतलब रिंग structure बनेगा तो आप क्या करोगा सिंपली C6 6 carbon atom है तो 6 carbon atom को रिंग में रख दो एक hexagon बना दो भए देखो एक दो तीन चार पांच छे carbon atom हो गया हाइड्रोजन बात कर लो कितना हो गया तो यहां पर भी दो हाइड्रोजन इधर भी दो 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 टो टोटल कितने हो गया तो यही वह structure है C6H12 का जो कि एक saturated hydrocarbon है तो हो सकता है तो होड़ा सा twist करके question पूछ दिया जाए अच्छा question से तो structure तुम लोग को draw करने आ गया wire अब मुझे ऐसा लगता है double bond, triple bond को किस तरह से दिख राते हैं यह मैं example के help से बता देता हूँ जैसे मान लेजिए ऐसा है इसमें सबसे पहले इलिए आप से पूछा जा double bond को represent कर रहा है बात आई समझ में तो यहाँ पे कितना hydrogen atom होगा तीन यहाँ पे दो और एक तीन एक ही एक hydrogen atom यहाँ पे एक ही बना रहा है तीन hydrogen atom बस यदि मान लेजिए ऐसा रहेगा तो यहाँ पे कितने carbon atom है यहाँ पे एक दो तीन चार यह भी चार carbon atom है और यह जो दिख यह, क्या represent कर रहा है? triple bond को represent कर रहा है hydrogen यहाँ पे कितने hydrogen atom होगा थरी इस carbon के पास कितने hydrogen atom है तो तीन और एक चार नहीं इस carbon के पास एक और इधर ता नहीं और एक चार इसके पास बताना ज़रारा गी एक बन्ड इधर से आया तो यहाँ तो इस तरह से आपका मतलब की एलकाइण को इस तरह से bond line notation में दिख्लाए करते आय। Neden 둘 खेंते यह सारा चीज आप लोग छिख चुकिए हुझ तो आँगे हम लोग जो टेक्स्ट मुव करने वाले हैं वो नॉमेन्क्लेचर पार्ट पर मुव करने वाले है विचिस वेरी वेरी इंपोर्टेंट तो आप लोग को स्क्रीन सॉट लेना हो तो ले लो तो अब हम लोग next जो है दो important terms एक isomers है और एक homologous series यह क्या होता इस दोनों को समझ लेते हैं पहले हम लोग बात कर लेते हैं homologous series क्या होता उसके बाद हम isomers की बात कर लेंगे यह homologous series तो देखो यह homologous series क्या होता है group of compounds group of compounds having similar having similar chemical properties इसा लिखेते है group of compounds in which in which two successive members in which two successive members differs by differs by CH2 group and and they and are having and are having similar chemical properties but have similar chemical properties इसका क्या मतलब है ऐसे group of compounds in which two successive members differs by CH2 group यह जिसमें दो members किसे difference में होजें CH2 group and are having similar chemical properties क्या मतलब है इसको अब हम लोग example से समझते हैं जैसे हम अभी अलकेन की बात किये थे थोड़े दिर पहले अलकेन की बात इसका जेनरल फर्मूला क्या होता है C and H2 and plus 2 होता है इसमें हम लोग पहला member की बात करें तो होता है CH4 next member C2 यदि C2 रख देंगा तो H कितना हो जाता 6 C3 रख देंगा तो H कितना हो जाएगा 8 C4 रख देंगा तो H कितना हो जाएगा 10 2 and plus 2 करते चले जाओ यदि हम आपसे पूछे कि यह जो successive member मतलब जस्ट एक के बाद एक जस्ट एक के बाद दूसरा वाला तो यह successive member इस दोनों में कितने carbon इंटर डिफरेंस अ जरा बताऊँगे कितने carbon इंटर डिफरेंस से बताऊ जरा तो देखो यहाँ पर यहाँ यहाँ एक carbon का डिफरेंस हाईडोजन 4 था है इसका और हम इसका बात करते हैं इस दोनों में डिफरेंस देखते हैं इधर C2 था इधर C3 कितने कार्बन इटम का डिफरेंस है 2 और 3 carbon, एक ही carbon atom का difference है, H6, H8 है, कितने है hydrogen का difference है, 2, again क्या देखे, CH2, अच्छा, फिर से इस दोनों के बीच देखते है, C3, C4, कितने carbon का difference, 1, hydrogen 8, 10, कितने hydrogen, यानि हमारा चल रहा है, यह जो group of compounds है, जिसमें two successive members, CH2 group से differ कर रहा है, और साथ ही साथ, इनका chemical property जोगना, वो सेम होगा, क्यों सेम होगा, बता है, क्योंकि chemical properties आपका depend किसे पर करता है, भी थोड़ी देर पहले बताये थे, क्या बतायते है, functional group याद है, functional group क्या होता है, which मैंने decided its chemical property, यह जब तक functional group चेंज ना हो जाए, तब तक chemical property चेंज नहीं होगा, तो इसमें क्या होता है, सारे के सारे alkane ही है, इसमें तो कोई halogen family है नहीं, कोई aldehyde है नहीं, कोई ketone है नहीं, कोई alcohol है नहीं, कोई acid है नहीं, वो अभी हम आगे बताएंगे तुम लोगों किस तरह से functional group की पहिश्चान करते हैं, ठीक है, चलिए, इसी तरह से यदि हम alken family की बात करें, alken family की बात करें, तो alken का cn, h2n यही होता है न, पहला member c2, h4 होता है, दूसरा member c3, h4, यह just hydrogen को डबल कर दो, आपको मिल गया next member, c4, h8, c5, h10, चलिए, दो successive member के बीच का difference हम चेक करते हैं, चलिए, बता है, यहाँ पर c, कितने carbon का difference, 1, hydrogen 4, यहाँ 6, कितने hydrogen का difference, 2, c2 group आ गया, इन दोनों के बीच का देखते हैं, c3, c4, kितने carbon item का difference, 1, hydrogen 6, 8, कितने hydrogen का difference, 2, c2 का difference, फिर इस दोनों के बीच देखते हैं, c4, c5, कितने carbon item का difference, 1, hydrogen 8, यहाँ 10, कितने hydrogen का difference, 2, c2 का difference, पाता है समझ में, तो इस तरह से यहाँ पे हम हर जगा क्या देख रहे हैं, कि इसमें जो successive members है, they only differ by CH2 group, और सबके सब alkyne है, alkyne का मतलब single bond, double bond, triple bond, क्या रहा होगा, double bond रहा होगा, taken alkyne में double, alkyne में triple bond होता है, तो again यह सारे components ऐसे हैं, in which two successive members differ by CH2 group, and they all are having same chemical property, hence these forms are homologous series of alky यह alkyne का homologous series, यह alkyne का, इसी दरह से, चलो हम alkyne का भी लिख लेते हैं, alkyne का general formula Cn, H2n, minus 2 हो जाता है, पता है ने तुम लोग को, तो इसमें C2, पहला member C2, H2 होता है, दूसरा member C3, इसका double करके 2 कम कर दो, बन गे alkyne, 3 का double, 6, 6 में 2 कम कर दो, 4, C4, double करके 2 कम कर दो, 4 का double 8, 8-2, 6, इस तरह से C5, H, 8, difference देखो तो है, C2, C3, एक carbon atom का difference आया, H2, H4, कितने hydrogen atom का difference आया, 2, इस दोनों के बीच का बात कर लेते, C3, C4, कितने carbon atom का difference, 1, hydrogen 4, 6, कितने hydrogen का difference, 2, इसी तरह से, C4, H6, C5, H8, कितने carbon का difference, 1, hydrogen 6, 8, कितने hydrogen का difference, इस तरह से, CH2 हो गया, तो यह यहां पर अगेन हम क्या देख रहे है। टू सक्सेशिव मेंबर्स दिफर्स अनली बाई CH2 गूप तो अगेन इस फॉर्म सा होमोलोगस स्रीज का मतलब समझ गया होगे। याद रखेगा होमोलोगस स्रीज का कैमिकल प्रपर्टिस हम होते हैं। बड़ देख दिफर इन फिजिकल प्रपर्टिस होए न वह डिफरेंट हो सकता है। हमोलोगस स्रीज वह अल्कुहल में भी बन सकता है, अल्डी हाइड में बी कीटोन में ऐसेड में भी बन सकता है। बस नॉर्मली जो हमारे लोग स्रीज है अलकेन इसका लिखने आना चाहिए आपको ओके चलिए एक टॉपिक नेक्स्ट टॉपिक हमारे बच रहे वह है फंक्शनल गुरूप पहले फंक्शनल गुरूप क्या होता है इस इसको जाए इसक्रीन सट लेना है और ले लो तुम लो ठीक है चलिए अब जो एक टॉपिक बच्चा इसके बाद हम लोग डायरेक्ट एंटर कर जाएंगे नॉमिंक्लेचर पार्ट में ठीक है तो उसके लिए हम एक अलग से पार्ट बना देंगे ठीक है आप क्योंकि नॉमिंक्लेचर और जितने भी कैमिकल परपर्टीज है उस किप करना पड़े आता है इसलिए हम इस वीडियो को दो पार्ट में बना रहे हैं ताकि आपको हर एक चीज अच्छी समझ में है आईसोमर्स क्या होते है तो आईसोमर्स ऐसे कंपॉंट्स होते हैं ऐसे कंपॉंट्स होते हैं कंपॉंट्स हाविंग सेम मॉलीकुलर मॉलीकुल फार्मुला तरु प्र्मॉलंट्स होते हैं मॉलीकुलर फार्मूला फार्मूला। इस क्या मतलब है इसका एक्जामिपल परता समझते हैं हम जैसे लिए C2H6 में कितने कार्वर एन इटम देखर हैं दो दो carbon atom को लगा दिये, hydrogen किस carbon के पास कितना होगा, जरा बताओगे, एक ही carbon bond बना रहा है तो CH3, ये भी carbon आपका एक ही bond बना रहा है, इसके पास भी एक ही, तीन hydrogen atom आएंगा, C2S6 का structure बन गए है न, कोई दिक्कत तो नहीं, नहीं, अच्छा, क्या आप इस C2S6 का कोई दूसरा structure बना सकते हो, molecular formula रहना चाहिए, मतलब जितने carbon atom है, दो hydrogen चाहिए, वो change नहीं होना चाहिए, number of carbon atom, number of hydrogen atom, same रहना चाहिए, same molecular formula होना चाहिए, but have different structure, आप क्या इसको अलग तरीके से बना सकते हो, CS3, CS3, क्या ये दोनों सेम है कि different structures है, तो ये दोनों आपके सेम ही है, बस इसको आप ऐसे कर दिए, इसको ऐसे खड़ा कर दिए, इसको हम different structure नहीं बोलते हैं, तो इसलिए यहाँ पे आपके isomers नहीं बनेगे, C2H6 का isomers नहीं बनता है, इसी तरह से यदि हम C3H8 ले ले, तो क्या C3H8 का isomers बन सकते हैं, ज़रा सोचो, तीन carbon atom है न, एक, दो, तीन, लगा दिए, अब hydrogen देख लो कहां कितना है, यहाँ पे तीन hydrogen, अब वो तुम लोग जान गए हो, ठीक है न, अब हम, समझ के तुम थ करते हैं न, C3, C2, यह जो C3 group है न, इसको यह ज़र नीचे लटका देते हैं, क्या, यह नया structure बन गया, कि वही structure यह है, तो यह दोनों structure आपका सेम है, समझेरें, तो यह दोनों structure सेम है, इसलिए हम इसको भी बोलेंगे, यह isomers नहीं कर रहा है, डिफरेंट structure बनना चाहिए अब देखो different structure अब हम समझाते क्या होता है, जैसे अब हम next example की बात करते हैं, C4, H10, इसमें ज़रा देखना, एक, दो, तीन, चार, अब यहाँ पे तीन hydrogen atom आएगा, यहाँ दो आएगा, यहाँ दो आएगा, यहाँ पे तीन, अब इवन हम hydrogen atom ना भी लिके ना तो तुम दो तीन, अब चौथा carbon atom को, हम ऐसा यह दे लिग देंगा तो क्या different structure बन गया, ना, यह carbon atom को यहाँ पे लटका दिए C3 group को, तो यह structure सेम है, पहले और इसका दोनों structure अभी भी सेम है, different बनाना है तो हम क्या करेंगा, एक, दो, तीन, अब यहाँ पे हम C3 को लाकर रख है, और अब आप यह देखोगे, C3, यह CH, यहाँ पे C3, यह CS3, अब carbon hydrogen count कर लो, उतना ही रहेगा, C4, H count करो, 3, 6, 3, 9, 10, C4, H 10 ही रहेगा, लेकिन यह structure और यह structure सेम ही different है, इसमें चारो carbon बिल्कुल 1, 7 लगे वे, 1, 2, 3, 4, straight में लगे वे, लेकिन इसमें 1, 2, 3, और यह आ इसमें भी तो हम लटकाती है, 1, 2, 3, इसको ऐसा भी तो बोल सकते, 1, 2, 3, 4, यह बिल्कुल straight में एक ही chain का हिस्सा है न, तो इसलिए यह आपका different structure नहीं होगा, आगे हम IUPAC name बता देंगे, तो वहाँ से और easy हो जाएगा, यह कभी आपको confusion होगा, कि वह दो structure है, वो same है कि different ह कैसे देखे हैं, तो आप वहाँ पर क्या करना, IUPAC name लिख लेना, IUPAC nomenclature अभी हम सिखाएंगे तुम लोग को लिखने के लिए, तो यह कभी दिक्कत हो कि वह दो structure same है कि different है, तो आप क्या करना, दोनों का IUPAC nomenclature लिख लेना, यह नाम यह सेम आ गया, मतलब वो same structure है, यह यह नाम different आ गया, तो different structure हो जाएगा, वह बहुत easy हो जाता है, तो वह next lecture में discuss करने वाले हैं, तो C4H10 का यह दो isomers, इसके ज़िए number of isomers आप से पूछे जाएं, तो याद रखेंगे कितने isomers होते हैं, दो, अब इसके अलावा कोई तिसरा structure possible नहीं है, एक और हम बात कर ल पांचों को हम इस्टेट में लगा दिए, दूसरा possibility क्या है, हम 4 carbon को इस्टेट में लगाएंगे, एक carbon atom बचा है, एक carbon atom को यहां लगा देंगे, hydrogen मैं नहीं दिखा रहा है, अब तुम लोग खुद से इतना कर लेना, वह तुम counting कर लोग, C5H12 बात बराबर, मतलब बिलकुल बराबर hydrogen बराबर carbon है, उसमें कोई उपर निच्चे नहीं होने वाला, इसका tension तुम लोग मतलेना जा रहा है, तीसरा possibility क्या है, अच्छा, अब तुम लोग यह मत बोलना कि सर, यह वाला carbon को हम उठाके इधर लगा देते हैं, यदि आप ऐसा करोगे, तो यह जो structure है, यह second औ बहर से देखना पड़ रहा, इसलिए यह जो structure है, वो नया structure नहीं है, यह दोनों same structure है, तो हम इसलिए इस structure को दुवारा नहीं बनाएंगे, got it, तो फिर अब इसका क्या कोई और possible structure है, अभी एक, दो, तीन, चार, पांच, पहले पांच carbon straight chain में लगे थे, फिर चार carbon atom straight chain में लगे हुए है, यह कब राचे, और अब हम लोग 3 carbon को straight chain में लगाएंगे, अब हमारे पास बच गए 2 carbon atom, तो 2 carbon atom को हम कुछ इस तरह से लगा है, अच्छा, यदि हम बात करें, हाइडोजन के दिखो जारेंगे, मैं दिखा देता हूँ, अभी हाइडोजन 3-3 क्यों आ रहा देख लो यार तुम लोग, इस carbon के पास कोई hydrogen atom नहीं होगा, यदि हम carbon के नंबर की बात करें, तो 5 carbon तो दिखी रहा है, हाइडोजन कितना isomers बने तीन, तो यार इस चीज़ को आप याद रखेंगे, और साथ ही साथ practice भी कर लेंगे, यार तीन isomers क्यों होगा, और कैसी होगा, बहुत और बनाने को question दे दिया जाता है, कि draw the structure of 3 isomers of C5-12, तो यार फिर बनाने आना चीज़, इसले कि रटने से भी काम नहीं होग ये सारी चीज़े अब हम लोग next lecture में discuss करने वाले हैं, ठीक है, क्योंकि lecture ऐसे में बहुत बड़ा हो जाएगा, तो फिर आप लोगो बोर लगेगा, इसलिए हम एक next part में बना देंगे, ताकि अब थोड़ा सा हर एक चीज़ को बहुत detail में हम discuss कर सके, तुमें भी अच्छे स हर चीज़ समझ में हैं, तो चलिए यार फिर मिलते हैं, next part में, next day, फिलाल के लिए यार, bye bye and have a nice day to all.